हेलो फ्रेंड्स, मैं dr P S Tiwari, आप सभी का स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे एक होम्योपैथिक दवा के विषय में जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है और बहुत ही इमरजेंसी है, जिसका नाम Arnica है और इसका पूरा नाम Arnica मोंटाना है। तो इसको आप जो है किस बीमारी में और किस पोटेंसी में और कैसे यूज कर सकते हैं, मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं इसका पहला सिम्टम।
वीडियो देखने के पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा।
दोस्तों, इसका पहला सिम्टम है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सिम्टम है इंजरी पर। अगर आपके घर में परिवार है, बच्चे हैं, परिवार वाले आप हैं, आपको Arnica 30 पावर की जो है मदर टिंचर हमेशा रखनी चाहिए, क्योंकि Arnica जो है प्राइमरी मेडिसिन है इंजरी की। अगर आपको कहीं चोट लग गई, दर्द हो गया जो है, कैसा भी चोट लग गया, कैसा भी दर्द है, तो आप Arnica 30 पावर की दिन में 3 बार चार चार बूंद करके दे दीजिए, दर्द आराम हो जाएगा। अगर चोट लगने से उतना उस जगह फूल गई है, मोटा हो गया है, सूजन हो गई है, तब पर भी आप उसको जो है Arnica 30 पावर की चार चार बूंद दिन में 3 बार दीजिए और Arnica मदर टिंचर उसके ऊपर लगा दीजिए, 2-3 दिन में ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। दोस्तों, इसका अगला सिम्टम है चक्कर पर जो है, तो चक्कर पर और दवाई, बहुत सारी दवाइयाँ हैं, आपको मैंने बताया हुआ है। दोस्तों, इसका चक्कर का सिम्टम क्या है कि आप जब रास्ते में चलते हैं तो आपको लगता है जो है कि सब ऑब्जेक्ट जो घूम रहा है, इसमें आप गिरेंगे नहीं, आपको लगता है सब चीज़ घूम रहा है तो आप बैठ जाएंगे। तो ऐसा सिम्टम है, चाहे ब्लड प्रेशर से हो, चाहे कोई बीमारी से हो। अगर इस तरह का चक्कर है तो आप जो है Arnica 200 सुबह शाम करके कुछ दिन खा लीजिए, आपका जो है प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। Arnica को आप कई बार भी रिपीट कर सकते हैं क्योंकि इसका एक्शन शॉर्ट होता है। और डॉक्टर हनुमान साहब बोल रहे हैं कि Arnica जो है आप अपने ज़रूरत के अनुसार, अगर दर्द ज़्यादा है चोट में तो आप 30 पावर की आप 2-2 घंटा पर रिपीट कर सकते हैं। तो Arnica एक अच्छी दवाई है, लेकिन आप एक चीज़ याद रखिए, अगर कहीं कट गया है, अगर सूज गया है तब Arnica मदर टिंचर लगाइए। अगर कट गया है तो आप जो है Arnica मदर टिंचर लगाने की भूल मत कीजिएगा, उसके ऊपर कैलेंडुला लगाया जाता है। तो दोस्तों, इसका अगला सिम्टम कान पर है। जैसे आप कभी-कभी डायबिटीज़ में आँख से जो है ब्लड निकलता है, नाक से ब्लड निकलता है, ब्लड निकलता है तो आदमी घबरा जाते हैं, तुरंत डॉक्टर पास जाते हैं। तो Arnica में क्या है कि अगर आपको कान से ब्लड निकले और कुछ दिक्कत नहीं आए तो आपको ENT के पास जाने की जरूरत नहीं है। Arnica जो है 30 पावर की 4-4 बूंद करके दिन में 3 बार दे दीजिए, एक हफ्ता दे दीजिए, आपका जो है कान से ब्लड निकलना बंद हो जाएगा। दोस्तों याद रखिए, ये दवाई Arnica जो है हमेशा खाना ही है, इसको कान में या आँख में नहीं डालना है। कुछ हमारे पेशेंट बोल देते हैं कि सर ये प्रॉब्लम है, इसको आँख में डाल सकते हैं। हम पूछते हैं कि आपकी एज कितनी है, आप बच्चों वाली बात करते हैं, तो आपको Arnica जो है अगर कान से खून निकलता है तो आप Arnica 30 पावर की 2-3 दिन दे दीजिए। अगर इससे आपको आराम नहीं मिलता है तो आप 200 पावर की दे दीजिए, कान से जो खून निकलता है वो बंद हो जाएगा। दोस्तों, इसका अगला सिम्टम है Arnica का कि जैसे आपके दांत में दर्द हो रहा है और आपके डेंटिस्ट बोल दिए हैं दांत निकालने के लिए, आप दांत निकालने गए हैं, आपका दांत निकाल दिया गया है, तो आप याद रखिए अगर आप दांत निकाल के आ रहे हैं ऑटोमेटिक आपके दांत में दर्द होगा, मसूड़े में दर्द होगा। तो आप जब दांत निकाल के आ रहे हैं तो आप Arnica 200 की जो है चार चार बूंद करके तीन तीन घंटा में खा लीजिए, आपका जो है गम्स में सोरनेस है, दांत में दर्द है, आपका दर्द जो है ठीक हो जाएगा और आपका घाव भी एकदम जल्दी ठीक हो जाएगा। तो Arnica का अगला सिम्टम है जो है हर्पिस होता है, एक बीमारी होती है हर्पिस जो कि शरीर के किसी भी पार्ट में हो जाती है। तो एलोपैथी में क्या होता है कि हर्पिस की जनरल दवाई देते हैं कि जहाँ भी हो। होम्योपैथिक में हर्पिस का एक लोकेशन है कि किस लोकेशन पर हो रहा है। दोस्तों इसमें क्या होता है, हर्पिस जो है चेहरे पर होता है, चेहरे पर दाने दाने जगह जगह दाने दाने हो गए और उसमें पस भर गया। और सबसे बड़ी बात है कि हर्पिस में न्यूरल्जिया बहुत होता है, माने कि जलन होती है, जलन। तो अगर आपको हर्पिस जो है चेहरे पर है, Arnica 200 चार चार बूंद करके दिन में तीन बार चार बार कुछ दिन खा लीजिए, आपका एक दो डोज से बर्निंग ठीक हो जाएगा। अब आस्ते आस्ते कुछ दिन खाएंगे तो आपका हर्पिस ठीक हो जाएगा, क्योंकि हर्पिस थोड़ा पाजी बीमारी है, ये जल्दी ठीक नहीं होता है। तो अगर आपके सिर्फ चेहरे पर हर्पिस है तो Arnica 200 खा लीजिए, आपको आराम हो जाएगा। दोस्तों इसका अगला सिम्टम है, अगर पेट में कोई अल्सर है, हो गया है, gastric ulcer, duodenal ulcer, peptic ulcer या जो कोई भी अल्सर हो गया है, अगर पेट से खून निकलता है तो उसको बोलते हैं हेमाटेमेसिस बोलते हैं। अगर लंग्स से खून निकलता है तो इसको बोलते हैं हिमोप्टिसिस। तो हेमाटेमेसिस माने कि आप जो बैठे हैं, बैठे बैठे आपको खांसी नहीं आ रही है, लेकिन आपको ब्लड की वोमिटिंग हो गई। अगर आपको ब्लड की वोमिटिंग हो रही है तो डॉक्टर के पास बाद में जाइए, पहले आप Arnica खिलाइए। Arnica 30 पावर का दीजिए, उससे कम नहीं होगा तो तुरंत 200 पावर का दीजिए। तो आपका जो खून निकलता है पेट से, जिसको बोलते हैं हेमाटोमेसिस, Arnica से आपका ब्लड वोमिटिंग ठीक हो जाएगा। दोस्तों इसका अगला सिम्टम है Arnica का, ये जो आपका निपल्स होता है, ब्रेस्ट के बीच में जो निपल्स होता है, इसमें दर्द करता है। अगर आप छुएंगे तब दर्द करेगा और नहीं छुएंगे तब ये दर्द करता है। तो इसके पहले मैंने आपको फाइटोलक्का में बताया था कि लेकिन फाइटोलक्का में क्या है, निपल्स फट जाता है, लेकिन आपको Arnica में खाली जो है सोर निपिल, माने आप छुएंगे तो दर्द करेगा। तो अगर ऐसा निपिल्स में आपको है या परिवार में किसी को है तो वो Arnica का पेशेंट है, तो Arnica उसको दे दीजिए 30 पावर का, दिन में 3 बार दे दीजिए, चार चार बूंद करके निपिल्स में जो दर्द होता है, जो शोर होता है, वो ठीक हो जाएगा। अगला सिम्टम है Arnica का, बहुत बढ़िया सिम्टम है मैस्टाइटिस पर, ब्रेस्ट पर जो है। हम आपको पहले बता दिए कि चोट से संबंधित कोई बीमारी हो तो आप Arnica पहले ध्यान दीजिए, इसलिए Arnica को अपने घर में रखे रहिए। तो अगर आपको जो है ब्रेस्ट में सूजन हो गया है, ब्रेस्ट में जो है फूल गया है, ब्रेस्ट जो है दर्द होता है ड्यू टू इंजरी, तो आप जो है Arnica दे दीजिए 200 सुबह शाम दे दीजिए, जो है आपको आराम हो जाएगा। इसका अगला सिम्टम है हार्ट पर। हार्ट पर बहुत अच्छा सिम्टम है, आप अभी इतना याद रखिए, Arnica जो है 1000 पावर का घर में हमेशा रखे रहिए। अगर आपको अचानक यहाँ पर हार्ट रीजन में दर्द हो रहा है एकदम पसीना पसीना हो गए हैं, हार्ट में कोई भी प्रॉब्लम हो, चाहे हार्ट में खून कम जा रहा है, चाहे फैटी हार्ट हो गया है या हार्ट में कोई भी प्रॉब्लम हो, अगर आपको हार्ट सीजन में दर्द हो रहा है, पसीना हो गया, आप घबरा गए कि तो हार्ट फेल हो जाएगा और चेस्ट में आपको हाथ में दर्द आ गया, तो दोस्तों आप जो है Arnica वन थाउजेंड पावर की चार बूंद तुरंत दे दीजिए, पेशेंट को तुरंत आराम हो जाएगा। अगर पंद्रह मिनट के अंदर आराम नहीं होता है तो चार बूंद और दे दीजिए। तो एंजाइना जिसको बोलते हैं, तो एंजाइना की जो है ये बहुत ही बढ़िया दवाई है। इसको आपको थर्टी पावर में या टू हंड्रेड पावर में नहीं देना है, इसको आपको डायरेक्ट एक हज़ार पावर में देना है। एक हज़ार पावर का आप दे देंगे, पेशेंट को तुरंत आराम हो जाएगा। उसके बाद अपने आप डॉक्टर को दिखाइए, ईसीजी कराइए, जो भी कराइए, लेकिन फर्स्ट एड पहले आप खुद डॉक्टर बन जाइए। अगर हार्ट के रीजन में दर्द हो रहा है, Arnica वन थाउजेंड का जो है चार बूंद करके एक बार दे दीजिए। अगर नहीं आराम होता है तो दूसरा डोज दे दीजिए आधे घंटे बाद, तो पेशेंट का जो हार्ट का ये प्रॉब्लम है एकदम से ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों इसका अगला सिम्टम है Arnica का गाउट पर जो है, जिसको बोलते हैं गठिया बोलते हैं। तो गठिया की दवाई बहुत सारी दवाइयाँ होम्योपैथिक में है, तो आपको जो सिम्टमाइज करना पड़ेगा कि कौन सा सिम्टम दे, कौन सा सिम्टम नहीं दे। अगर आपको गाउट निकल आया है और आपका यूरिक एसिड बढ़ गया है, सात के ऊपर हो गया है, तो आप जो है Arnica थर्टी पावर की सुबह शाम करके लगातार तीन महीना ले लीजिए, आपका गाउट ठीक हो जाएगा। और बीच बीच में अपना यूरिक एसिड का जांच करवाते रहिए और जब ठीक हो जाएगा तो बंद कर दीजिएगा, तो हफ्ता में खाली एक बार लीजिएगा। दोस्तों इसका अगला सिम्टम है जो है, अगर जो है आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस है या रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, तो इस सब चीज़ में क्या है, ऑस्टियोआर्थराइटिस जो घुटने का जो दर्द होता है, तो इसमें जो है पेशेंट जो है किसी को छूने नहीं देता है क्योंकि दर्द करता है और चलने के समय दर्द होता है। तो अगर आपको आर्थराइटिस के किसी भी सिम्टम में पेशेंट अपने पार्ट को, अब जहाँ पर उसको बीमारी है, डिजीज है, ऑस्टियोआर्थराइटिस की डिजीज है, वो छूने नहीं देगा। तो ऐसा अगर रिमेटिक का दर्द है, ऐसा अगर बतास का दर्द है, तो आप जो है Arnica पर डिपेंड कीजिए। Arnica जो है दो सौ पावर की सुबह शाम करके चार चार बूंद करके लगातार दे दीजिए, तो आपका घुटना ठीक हो जाएगा, घुटने का दर्द ठीक हो जाएगा। आप जो घुटना छू नहीं सकते हैं, घुटना बहुत सेंसिटिव है, छूने से दर्द हो रहा है, तो आपका आस्ते आस्ते ये घुटना जो है ठीक हो जाएगा। दोस्तों उसका अगला सिम्टम है, तो आपको हम पहले बता दिए हैं कि Arnica मतलब कि आप समझ लीजिए एक तरह का जो इंजरी की मेन दवाई। जैसे आपको हड्डी में कभी कभी आप गिर गए हैं, चोट लग गई है, वो हड्डी आपका जो है सरक गई है, जिसको बोलते हैं डिसलोकेशन बोलते हैं। तो दोस्तों अगर हड्डी अपनी जगह से हट गई है, जिसको बोलते हैं डिसलोकेशन, तो आप जो है Arnica थर्टी पावर की जो है सुबह शाम करके दिन में तीन बार, चार चार बूंद करके दिन में तीन बार दीजिए, तो आपका मोच जो है एकदम जल्दी ठीक हो जाएगा, आपको आर्थोपेडिक के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों आज मैंने आपको Arnica के बारे में बताया। अगर आपको कोई डाउट है या आप कंप्लीट ट्रीटमेंट चाहते हैं तो आप हमको WhatsApp पे मैसेज कर सकते हैं। दोस्तों कंप्लीट ट्रीटमेंट की पूरी जानकारी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आपको कॉल नहीं करना है, सिर्फ आपको WhatsApp मैसेज करना है। मेरा WhatsApp नंबर है seven zero five nine six one three four nine two. तो दोस्तों आशा है आपको हमारा आज का यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद नहीं आया होगा तो आप सिम्टम देखकर पसंद कर लीजिए, इसको लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मेरा एक और चैनल इंग्लिश में है जिसका नाम है वर्ड ऑफ Homeopathy, इसका भी अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। आप इसको भी लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तब तक मिलते हैं अगले किसी वीडियो में। नमस्कार।